आज हम वीडियो में बनाएंगे ये या फिर ये। और एक चीज़ और है, वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये वही वीडियो है जो मैंने आपको भी दिखाया था, ठीक है। कुछ ऐसा, ये देखिए इसमें कार ट्रैक हो रही है। एक्चुअली हम लोग ये वीडियो जो बनाएंगे इसको बोला जाता है motion tracking. किसी के मोशन को, किसी भी चीज़ के मोशन को आप ट्रैक करके कुछ करते हो। जैसे इसमें मैं कार के मोशन को ट्रैक कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने उसमें मार्क लिखा हुआ है, मान लीजिए ड्राइवर का नाम है, और ये पोजीशन, जैसे वो कार आ रही है उधर से सामने से देखिए, और ये जा रही है, ठीक है। इसमें आप नोटिस कीजिए जैसे जैसे कार आपके पास आई है वो टेक्स्ट जो है वो बड़ा हो गया, और जैसे मेरे से दूर गया टेक्स्ट थोड़ा छोटा हो गया, ठीक है। और एक ये चीज़ है, इसको मैं आपको लास्ट में बताऊंगा इसमें क्या करते हैं हम लोग। हाँ, तो ये वाला जो है motion tracking, इसमें मैं एक्चुअली इस, इस बंदे के जो डांस कर रहा है इसके सर को, इसके सर में एक पॉइंट को मैं ट्रैक कर रहा हूँ। वो कैसे, देखिए उसमें मेरे कितने की फ्रेम लगे हैं, ये देखिए कितने की फ्रेम लगे हुए हैं, ठीक है। ये हम मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ इसको आपको किस तरीके से करना है, ठीक है। सबसे पहले मैं ये ग्राफिक टेम्पलेट जो है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। एक्चुअली जैक लिखा हुआ ग्राफिक टेम्पलेट ही है, डिलीट नहीं करता हूँ, चलिए डिलीट कर देता हूँ। ये मैंने डिलीट किया और मैंने यहाँ पर आके एक नया नाम रखा, मान लीजिए इस बंदे का इस बार डैन, ओके। और मैं कैप्शंस एंड ग्राफिक्स में गया और वहाँ मैंने ये डैन का जो साइज़ है वो कुछ ऐसा रखा कि आपको रीडेबल हो। इसको थोड़ा सा हम लोग जूम इन कर लेते हैं और इतना कर लेता हूँ, ओके, ठीक है। अभी देखिए इस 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 चीज़ के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। सबसे पहली चीज़ तो आप देखिए मुझे इस बंदे के सर को ट्रैक करना है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे डैन ना लेके ना, यहाँ पे मैं लेता हूँ सिंपल प्लस, ओके। या आप कुछ भी ले सकते हो, मैंने प्लस लिया है और मैं इसको 75% करके ये जो प्लस है इसके अंदर पहले मैं कुछ ऐसा करता हूँ कि प्लस के अंदर फिल, सॉरी फिल मुझे नहीं चाहिए, और जो स्ट्रोक है वो मुझे ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल चाहिए, वन, ठीक है। और इस प्लस का जो साइन है, जो सॉरी जो ये जो लिखा हुआ है, इसका थोड़ा सा फॉन्ट मैं बड़ा कर लेता हूँ, ओके। मुझे ट्रैक इस बंदे के सर को करना है और इस बंदे का नाम, पर मुझे जो एक की फ्रेमिंग करनी है वो मैं प्लस की कर रहा हूँ, और बाद में इस प्लस के साइन को मैं आ, जो लिखा हुआ है प्लस उसको मैं इसके नाम से चेंज कर दूंगा डैन। और मेरे को हमेशा ये ध्यान रखना है कि ये जो बंदे का सर है वो इस प्लस के बीच में रहे, ठीक है। अभी देखिए मैंने क्या किया है, सिंपल एक ग्राफिक टेम्पलेट बनाई है, कुछ नहीं किया मैंने, सिंपल एक ग्राफिक टेम्पलेट बनाई है और उसके अंदर प्लस लिखा है, और प्लस जो है वो मैंने इस बंदे के फेस पे रखा हुआ है। अभी देखिए मैं क्या करता हूँ, पोजीशन और स्केल दोनों के मैं की फ्रेम ऑन कर लेता हूँ स्टार्टिंग पॉइंट पे, ठीक है। और पहले तो ग्राफिक टेम्पलेट पूरी इसके हिसाब से कर दो, और इसको मैं ले जाता हूँ एकदम एंड पे, ठीक है। यहाँ पर जो प्लस साइन है देखिए वो रहा, ठीक है, उसको मैं लेकर आता हूँ पहले से थोड़ा सा इसके, इस बंदे के पास यहाँ पे, ठीक है, ओके। यहाँ पे मुझे प्लस साइन का देखिए, जब बंदा पहले स्टार्टिंग में बहुत दूर है, जैसे जैसे वो मेरे, मेरे नज़दीक आएगा वो जो डैन नाम है वो भी, उसकी भी स्केलिंग होगी, वो भी बड़ा होगा, तो मैं वो करना चाह रहा हूँ। जैसे ही यहाँ पर आके बंदा रुक गया, इस प्लस साइन का जो साइज़ है अभी हंड्रेड था ना, इसको आप हंड्रेड फिफ्टी कर देना। तो जैसे जैसे मैं की फ्रेमिंग करता जाऊँगा, वन फिफ्टी या टू हंड्रेड कर देना, ठीक है। जैसे जैसे मैं की फ्रेमिंग इसमें टाइमलाइन में यहाँ बढ़ता जाऊँगा, प्लस का साइन अपने आप छोटा बड़ा होता रहेगा, देखिए। तो जब मैं बाद में इस प्लस साइन को इसके नाम से चेंज करूँगा, डैन से चेंज करूँगा, तब वो भी इसके साथ साथ बड़ा होता जाएगा। मैं बताता हूँ क्या कर रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैंने, मुझे स्केलिंग की की फ्रेमिंग मैंने कर ली है, ठीक है। अब मुझे करनी है पोजीशन की की फ्रेमिंग। पोजीशन की फ्रेमिंग के लिए सबसे पहले आप काम करो, इसको आप थोड़ा सा जूम इन कर लो और यहाँ पे रखो, और इसकी की फ्रेम मैंने ऑन कर रखी है। अब मैं जाऊँगा नेक्स्ट फ्रेम, और सॉरी पहले फ्रेम पे ही इस प्लस के साइन को मुझे यहाँ रखना है, ठीक है। सेकंड फ्रेम पे यहाँ रखना है, थर्ड फ्रेम पे यहाँ रखना है। मैं राइट एरो की, कीबोर्ड के राइट एरो की से मैं फ्रेम चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। फिर इससे यहाँ रखना है, या तो आप हर फ्रेम करो, देखो इसके अंदर कितने की फ्रेम्स हैं, सॉरी इसके अंदर three hundred twenty seven frame, आपको तो ये आपको three hundred twenty seven times करना पड़ेगा। या फिर एक काम करो, क्लिप बहुत फास्ट है तो आप एक काम कर सकते हो, आप शिफ्ट और राइट एरो की दबाइए। शिफ्ट और राइट के एरो की देखिए यहाँ पे कितने फ्री फ्रेम पे है, थर्ड की फ्रेम पे। जैसे ही मैं शिफ्ट और राइट की दबाऊंगा, तीन की फ्रेम, तीन की फ्रेम, तीन की फ्रेम, हर थ्री तीन की फ्रेम के बाद मैं फ्रेमिंग करूँगा। अगर आपको उसकी सेटिंग चेंज करनी हो तो आप एडिट में जाइए, प्रेफरेंस में जाइए और प्रेफरेंस में जाने के बाद playback, playback step forward back many three, यहाँ पे तीन कर रखा है, आप चाहो दस भी कर सकते हो। दस कर दोगे तो शिफ्ट और एरो की से आप दस फ्रेम आगे या पीछे जा सकते हो। मैंने थ्री कर रखा है, ठीक है, थ्री फ्रेम। अभी मैं पहले फ्रेम पे हूँ, ठीक है, मैंने की फ्रेम लगा रखा है, फिर मैं गया थर्ड की, की फ्रेम पे, थर्ड की फ्रेम पे, ठीक है। यहाँ पे मैंने प्लस की जो पोजीशन है वो यहाँ कर दी, फिर मैं गया थर्ड तीन की फ्रेम, फिर मैंने जंप किए, प्लस की पोजीशन यहाँ कर दी। मैं चाहता हूँ इस बंदे का जो, जो फेस है वो इस प्लस के सेंटर में रहे, फिर इधर कर दी। देखिए थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है, पर इसका जो एट लास्ट जो इफेक्ट आता है बहुत अच्छा आता है। चलिए इसमें थोड़ा सा वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ, वरना आप बोर हो जाओगे। ये मेरा हो, हो गया पूरा। अभी आप देखिए इसको वीडियो कैसा लगेगा। ये ये प्लस आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। इसके फेस को देखिए, सिर्फ इसको फेस को ट्रैक कर रहा है। प्लस मैंने सिर्फ इसलिए लिया है कि मुझे जो मुझे जो की फ्रेम लगाने थे उससे थोड़ा सा ईजी हो जाता, ठीक है। अब मुझे एक काम करना है कि ये जो ग्राफिक टेम्पलेट है इसके अंदर जो ये प्लस लिखा हुआ था, हाँ, इसको मुझे चेंज करना है डैन से। मैंने डैन लिख दिया, ओके। और कैप्शन एंड ग्राफिक में जाके पहले इसका जो साइज़ है थोड़ा छोटा कर लेते हैं और थोड़ा सा कलर फिल कर लेते हैं इसके अंदर। अरे यार, इसके अंदर मान लीजिए मैंने कलर फिल किया, ब्लैक ही रखा, ओके। और अभी इसकी आप पोजीशन टच मत कीजिएगा, अब इसकी पोजीशन टच मत कीजिएगा डैन की। अब आप इसका एंकर पॉइंट चेंज कर सकते हैं। अब देखिए जहाँ जहाँ मैं इसको लेके जा रहा हूँ ये थोड़ा सा उसके बंदे के फेस के ऊपर आ रहा है। क्यों? क्योंकि प्लस मेरा फेस के ऊपर ही था। अब यहाँ से आप क्या करिए, इस ग्राफिक टेम्पलेट के इफेक्ट्स कंट्रोल में जाके इसका एंकर पॉइंट छेड़िए, इसका पोजीशन मत छेड़िएगा। इसका एंकर पॉइंट मैंने लिया यहाँ, थोड़ा साइज भी छोटा कर लेते हैं इसका, ठीक है। अभी ये थोड़ा सा आप देखिए कैसा लगेगा। ओके, चाहते तो आप इसको इसके सर के ऊपर भी रख सकते थे, इसके सर के ऊपर नाचेगा, पर वो मैं इसलिए नहीं लिया, क्यों? क्योंकि एंड में वो वीडियो के पार्ट में वो कट जाता, यहाँ पे ना वो कट जाता, इसलिए मैंने साइड में रखा। तो ये एक छोटा सा आपको मैंने बताया। इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, सिर्फ उसके फेस को लेके मैंने की फ्रेम लगा दिए। सेम आपको इसमें भी करना है, कोई एक पॉइंट पकड़ के आप उसको की फ्रेम लगाते चला जाइए। इसमें देखिए कितने की फ्रेम लगे हुए हैं, ये की फ्रेम लगे हुए हैं, ठीक है। सेम इसमें भी है, ये मैंने टेक्स्ट लिखा है, की फ्रेम कर रहा हूँ। अब देखिए इस वाले की बात, इस वाले में क्या करना है, जो हमारा देखने का व्यू है इसमें, उसमें क्या था, बंदा नाच रहा था और उसके हिसाब से हमारा ग्राफिक टेम्पलेट मूव हो रही थी। यहाँ पे क्या करूँगा मैं, यहाँ पे मैं करूँगा कि जो जो बंदी है वो स्टिल रहेगी, हम मूव होंगे। बताता हूँ क्या कह रहा हूँ। स्टार्टिंग फ्रेम पे जाइए, ये रहा स्टार्टिंग फ्रेम, और इसके लिए आपको ना जो आपका फ्रेम साइज़ होता है वीडियो का, जो फ्रेम साइज़ उससे थोड़ा सा बाहर भी आपको जगह चाहिए होती है। मैं इसमें एक काम करता हूँ, इसको इतना लेता हूँ और इस बंदी को सेंटर में ले आता हूँ, सेंटर में ले आया। अभी आप देखिए मेरे पास जो वीडियो है ये कितना बड़ा है, देख रहे हैं आप, ये जो वीडियो है ये कितना बड़ा है, इतना बड़ा वीडियो है ये, और मैंने सिर्फ इसका इतना पार्ट लिया क्योंकि मुझे आसपास भी जगह थोड़ी चाहिए। चाहो तो इतना और कर सकते हो इसको, और थोड़ा सा सेंटर में ले आओ, ठीक है। अब देखिए इसके लिए क्या करना है, इसके लिए क्या करना है, मैं पहले उस पर गया, मैंने पोजीशन का की फ्रेम लगाया, मुझे स्केलिंग का की फ्रेम इसमें नहीं चाहिए, पोजीशन का की फ्रेम लगाया। अब मैं क्या क्या यूज़ करूँगा, पहले इसको जूम आउट जूम इन करूँगा और यूज़ करूँगा गाइड्स। यहाँ से एक गाइड उठाई और मान लीजिए मैं इस बंदी की नोज़ को मैं ट्रैक कर रहा हूँ, हाँ, और यहाँ से एक गाइड उठाई और मैंने ये गाइड यहाँ रख दी। पहले फ्रेम पे इन गाइड के क्रॉस सेक्शन के ऊपर इस बंदी की नोज़ आ रही है, ठीक है। तो मुझे हर फ्रेम पे यही चीज़ मेंटेन करके चलनी है कि इस बंदी की नोज़ इस क्रॉस सेक्शन एरिया के ऊपर ही आनी चाहिए, ठीक है। ये जो क्रॉस सेक्शन है ना गाइड्स का, उसके ऊपर ही आनी चाहिए। अब मैं आ, दूसरा फ्रेम गया, इसको मैंने वीडियो को खिसकाया, वीडियो को थोड़ा सा यहाँ खिसकाया, फिर तीन फ्रेम गया, इधर किया, तीन फ्रेम गया, इधर किया। समझ रहे हैं? मैं हर हर तीसरे फ्रेम के बाद इस बंदी की नोज़ जो है उसको इस क्रॉस सेक्शन एरिया पे रखूँगा। चलिए थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो देखिए ये हो गया, ठीक है। मैं इसको फिट करता हूँ। अब अब आप इसकी गाइड्स हटा देता हूँ और इसको एक बार प्ले करके देखते हैं कैसा लग रहा है, ठीक है। समझ में आया आपको कुछ? ये मैंने छोटा सा, देखिए मैंने छोटा सा वीडियो क्यों लिया था, क्योंकि मुझे की फ्रेमिंग आपके सामने बैठ के करनी पड़ती और वो बहुत ज़्यादा टाइम जाता। इसमें आप समझ रहे हैं क्या हो रहा है? देखिए ऐसा लग रहा है कि कैमरा मूव हो रहा है। आपने ऐसे इफेक्ट बहुत सारे आजकल इंस्टाग्राम वगैरह पे देखे होंगे जिसमें एक्चुअली बंदे के मूवमेंट के हिसाब से कैमरा मूव हो रहा होता है, जबकि एक्चुअली वो कैमरा मूव नहीं कर रहे होते हैं। कैमरा मूव नहीं, पॉसिबल ही नहीं है। वीडियो आपने देखा होगा बहुत सारे म्यूज़िक वीडियोस वगैरह में भी ऐसा होता है। एक्चुअली वो कैमरा मूव नहीं हो रहा होता, वो शॉट का जो फ्रेम साइज़ होता है वो ज़्यादा होता है, उसके बाद वो लोग की फ्रेमिंग कर देते हैं। आप देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, इसको मैं जूम करता हूँ, अभी ध्यान से देखिएगा। इसको मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ और इस वाली क्लिप से मैं हटा देता हूँ। जबकि ये शॉट था क्या, ये शॉट था ये, जो तो मैंने स्केल भी कर रखा है, वो था ये, ठीक है। और इसको हमने क्या बनाया, ये। तो motion tracking बहुत मज़ा आएगा करना, तीन चार वीडियो उठाना। ये सारे वीडियोस मैंने Pexels से और Pixabay से लिए हैं, आप भी वहाँ से लेके थोड़ा सा प्रैक्टिस करना और मज़ा आएगा जब आप इफेक्ट वगैरह बनाओगे ना, मज़ा आएगा। मेरी जैसे ये प्लेलिस्ट चल रही है मेरी Premiere Pro की, इसके अलावा मैं एक प्लेलिस्ट और बनाऊंगा जिसमें Premiere Pro में आप जितने भी इफेक्ट्स हैं उनकी हेल्प से आप क्या-क्या यूज़ कर सकते हो और क्या-क्या ट्रिकी चीज़ें आप Premiere Pro के Premiere Pro के थ्रू आप कर सकते हो। तो आशा करूँगा आपको पसंद आया होगा तरीका। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए और कोई भी क्वेश्चन हो आप मेरे से कमेंट में पूछ सकते हैं। तो।